हेलो दोस्तों दुनिया में साहिद को यसा व्यक्ति होगा जो चीन की 20 साल दिवार से परिशित नहीं होगा पूरे 200 से लोग इस दिवार को देखने के लिए आते हैं कहा तो यह भी जाता है कि यह दिवार अंतरिछ से भी दिखती है अंग्रेजी में Great Wall of China के नाम से जाने जाने वाली है दिवार दुनिया के साथ अजुबों में सामील है इसकी वज़ा यह है कि यह दुनिया की सबसे लंबी दिवार है आपको जानकर हैरानी होगी कि इस दिवार को दुनिया का सबसे बड़ा कबरिस्तान भी कहा जाता है लेकिन साल 2012 में चीन में ही किये गए एक राजिके सर्वेक्षण में यह बात गलत साबित हो गई उत सर्वेक्षण में बताया गया कि चीन की दिवार की कुल लंबाई 21,196 किलोमेटर है सर्वेक्षण की यह रिपोर्ट चीन के प्रमुक समचार पत्र सीन हुआ में भी प्रकासित होई थी इस दिवार के बनने की कहानी कोई दो, चार, सौ साल नहीं बलकि हजारों साल पुरानी है वैसे तो दिवार बनानी की कलपना चीन के पहले समराट कीन सीन हुआंग ने की थी लेकिन वो ऐसा कर नहीं सके थे उनके मनने के सैकड़ों साल बाद दिवार का निर्मार कार आरंब किया गया माना जाता है कि इसे बनानी के सुर्वात इसा पूरू पांचवी सताबदी मुहिती जो सुलवी सताबदी तक चली इसका निर्मार एक नहीं बलकि चीन के कई रजाओं ने अलग-अलग समय में करवाया है कहा जाता है कि इस दिवार का निर्माद दुस्मनों से चीन की रक्षा के लिए किया गया था लेकिन ऐसा हो नहीं सका था 1211 इसे में मंगुल सासक चंगेच खान ने एक जगह से दिवार को तोड़ दिया था और उसे पार कर चीन पर हमला कर दिया था माना जाता है कि इस विशाल दिवार के निर्मार कारे में करीब 20 लाख मजदूर लगे थे जिन में से करीब 10 लाख लोगों ने इसे बनाने में ही अपनी जानगवा दी थी कहते हैं कि उन लोगों को फिर दिवार के नीचे ही दफना दिया गया था यही वज़ा है कि चीन के इस महान और विसाल दिवार को दुनिया का सबसे बड़ा कबरिस्तान भी कहा जाता है हलाकि इसमें कितनी सच्चा ही है यह तो कोई नहीं जानता इसलिए यह एक रहस्य बन कर रहा क्या है अगर आप विडियो पसंद आती हैं तो इसे लाइक सेर और सब्सक्राइब जरूर करें